Hyundai की N-Line लाइनअप जो है वो i20 से शुरू हुई थी India में और इसकी सेकंड प्रोडक्ट रहने वाली है Hyundai Venue. Hyundai Venue का फेसलिफ्ट वर्जन अभी लॉन्च हुआ है India में। अब जो है वो इसका N-Line version भी India में लॉन्च होने वाला है। सिक्स सितंबर को जो है वो ये गाड़ी लॉन्च होने वाली है India में। तो इसमें क्या कुछ ज़्यादा देखने को मिलने वाला है इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको न्यू कलर ऑप्शंस इसमें देखने को मिलने वाले हैं और स्पेशली जो N-Line सीरीज़ वाला ब्लू कलर है वो आपको इसमें देखने को मिलने वाला है। रेड एलिमेंट्स देखने को मिलने वाले हैं जो कि इस गाड़ी की प्रेजेंस को स्पोर्टी बनाने में मदद करते हैं। और इसमें जो है वो फ्रंट में आपको ग्रिल भी चेंज देखने को मिलने वाली है। थोड़े से स्मॉल स्मॉल चेंजेस जो है वो आपको इसमें देखने को मिलने वाले हैं। आगे पीछे साइड की तरफ आपको सभी की तरफ जो है वो रेड एक्सेंट की जो है वो स्ट्राइपिंग देखने को मिलने वाली है और उसके साथ साथ चार ही साइड में चारों ही तरफ जो है वो आपको N-Line का लोगो देखने को मिलने वाला है। इसमें आपको नए डिज़ाइन के जो है वो डायमंड कट अलॉय व्हील्स देखने को मिलने वाले हैं और उस पर आपको N-Line बैजिंग वाला लोगो देखने को मिलने वाला है। अगर हम रियर से बात करते हैं तो रियर में भी जो है वो आपको थोड़े से चेंजेस इसमें देखने को मिलने वाले हैं और तो और इसमें जो है वो आपको ड्यूअल पाइप एग्जॉस्ट जो है वो देखने को मिलने वाला है जो कि आपको i20 में भी देखने को मिलता है। और दोस्तों इंटीरियर की बात करते हैं तो फुल ब्लैक जो है आपको इसमें इंटीरियर देखने को मिलने वाला है। एज it is features के साथ ये देखने को मिलेगा आपको। सिर्फ जो है वो आपको इसमें रेड स्टिचिंग के साथ साथ N-Line की बैजिंग इंटीरियर में देखने को मिलने वाली है। अगर हम बात करते हैं इसके स्पोर्ट मोड को भी जो है वो रिट्यून करा गया है, इसकी पावर भी जो है वो आपको ज़्यादा देखने को मिलने वाली है। इसको जो है वो बहुत ज़्यादा एनहांस करने वाले हैं ये लोग, क्योंकि नॉर्मल Venue में जो है वो पहले ब्लैक कलर का इंटीरियर आता था, बट अब जो है वो उन्होंने बेज कलर का कर दिया है। बट जिन लोगों को ब्लैक इंटीरियर पसंद है उन लोगों के लिए N-Line जो है वो बहुत ज़्यादा बेहतरीन ऑप्शन रहने वाला है। इंजन की बात करते हैं तो वही i20 वाला, i20 N-Line वाला जो है वो वन लीटर का टर्बोचार्ज petrol engine देखने को मिलने वाला है। एंड डेफिनेटली इसको जो है वो i20 की से जो है वो थोड़ा सा ऊपर जो है वो ज़्यादा पावर से जो है वो ट्यून करा जाएगा, जिससे कि जो है वो इस गाड़ी की पावर भी अच्छी रहे और एफिशिएंसी भी जो है वो इस इंजन की अच्छी है, इतनी भी बुरी इस इंजन की एफिशिएंसी नहीं होने वाली है। प्राइसिंग की बात करते हो तो पचास से लेके एक लाख रुपए तक जो है वो मैं ज़्यादा ही बोल रहा हूँ, इसके अराउंड ही जो है वो प्राइस हाइक देखने को मिलेगी आपको। इससे ज़्यादा प्राइस हाइक नहीं देखने को मिलेगी, क्योंकि इससे ज़्यादा प्राइस हाइक रखेंगे तो जो है वो Venue N-Line लेना का कोई जो है वो इतना ज़्यादा मतलब नहीं बनेगा। तो वीडियो कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। गाड़ी में इतना कुछ ज़्यादा नहीं है, सिर्फ जो है वो आपको जैसे आपको i20 normal देखने को मिलती है और i20 N-Line देखने को मिलती है, वैसा ही कुछ होने वाला है। ज़्यादा कुछ इसमें चेंजेस नहीं देखने को मिलने वाले। आप ऐसा ही भी बोल सकते हो टर्बो पेट्रोल को जो है वो as Venue N-Line करके लॉन्च करने वाले हैं ये लोग। That's it. तो वीडियो कैसे लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you friends for watching this video.